हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सुधांशु मौर्य आपका Final Class में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपकी Allahabad High Court Group C और डी का एडमिट कार्ड आ चुका है और किसी भी पेपर में बैठने से पहले पेपर का पैटर्न आपको पता होना चाहिए ताकि आप उसमें अच्छा सा अच्छा स्कोर कर सकें। इसलिए मैं Allahabad High Court Group C परीक्षा जो 12 नवंबर 2017 को आयोजित हुई थी उसका क्वेश्चन पेपर लेके आया हूँ और ये पूरा का पूरा मैं सॉल्व करूँगा ताकि आप अपने पेपर में अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन कर सकें। तो आइए देखते हैं। दोस्तों, मेरे पास आ, ये बुकलेट सीरीज डी है और इसका सबसे पहले हम आ, हिंदी का पार्ट देखते हैं। तो आइए सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन है, विशेषण में बदलिए। गुलाब का विशेषण गुलाबी होगा। क्या होगा? गुलाबी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, लिंग बदलिए। बंदर पुल्लिंग है तो इसका स्त्रीलिंग जो होगा वो वानर, बंदरगाह, बंदरिया और बदरी, इसमें से बंदरिया होगा। ठीक है दोस्तों, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वचन बदलिए। भाला एक वचन है तो इसका बहुवचन भाले होगा। आइए अगला सवाल देखते हैं। वाक्य शुद्ध कीजिए। वाक्य दिया हुआ है, रोगी को काटकर सेब खिलाओ। इससे ये मतलब निकल रहा है कि रोगी को काटो ना कि सेब को काटो। तो इसका जो सही रूप होगा वो होगा रोगी को सेब काट कर खिलाओ। आप बाकी ऑप्शन देखेंगे, रोगी को खिलाओ सेब काट कर, रोगी को सेब खिलाओ काट कर, रोगी को खिलाओ काट कर सेब। तो इसमें जो सबसे बेहतर ऑप्शन है वो है रोगी को सेब काट कर खिलाओ। अगला क्वेश्चन है, वाक्यांश को क्रम से लिखिए। तो पहला जो लिखा पहला पार्ट जो है तो उसमें तेल ही तेल। अगला है घर आकर। अगला है जब मैंने बर्तन के ढक्कन को खोला, दिखाई दिया। कब दिखाई दिया? तो दिखाई दिया, तो इसे एक कनेक्शन बनेगा। तो इसे हम फिर से देखते हैं। घर आकर सबसे पहले होगा जब मैंने बर्तन के ढक्कन को खोला, तीन नंबर दो उसके बाद होगा तो उसमें तेल ही तेल दिखाई दिया, यानी दो तीन चार एक, दो तीन एक चार, सॉरी। घर आकर जब मैंने बर्तन के ढक्कन को खोला तो उसमें तेल ही तेल दिखाई दिया। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह है मुहावरा, ऊंट के मुंह में जीरा। दोस्तों इसका आंसर आप सभी को पता होगा। इसका आंसर होगा आवश्यक आवश्यकता से बहुत कम।
ऊँट के मुंह में जीरे का क्या अर्थ होता है? आवश्यकता से बहुत कम या जितनी ज़रूरत है उससे बहुत कम। अगला सवाल है सात नंबर, समानार्थी शब्द लिखिए। समान अर्थी जिसका अर्थ समान हो, तो चतुर का समानार्थी क्या होगा? चतुर्थ होगा नहीं, चतुर्थ फोर्थ का समानार्थी है, मंद होगा नहीं, चरम होगा नहीं, इसका समानार्थी होगा चालाक। अगला सवाल देखते हैं, विशेषण में बदलिए। गति का गतिशील, गंतव्य, गमन, गबन, तो गति का गतिशील होगा विशेषण। अगला क्वेश्चन है, समानार्थी शब्द लिखिए। कुबेर का जो समानार्थी होगा वो धनराज होगा। न्यूनता, कुबेरी, कृपालु ये सब नहीं होंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संधि विच्छेद कीजिए। दोस्तों पुस्तकालय का संधि विच्छेद होता है पुस्तक धन आलय। क्या होगा? पुस्तक धन आलय। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों विलोम शब्द लिखिए। फोटो थोड़ा ब्लर है लेकिन मैं बोल रहा हूँ। विलोम शब्द लिखिए। एकता का विलोम एकाएक नहीं होगा, एकांतर नहीं होगा, अनेकता होगा। एकता का विलोम अनेकता होगा। और आगे चलते हैं, लिंग बदलिए। अध्यापक पुल्लिंग है, इसका स्त्रीलिंग अध्यापिका होता है, ये सभी को पता होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुहावरे का अर्थ लिखिए। उल्टी गंगा बहना, तो इसका अर्थ ऑप्शन में देखते हैं। पहला ऑप्शन है गंगा के साथ बहना, नहीं गलत है। दूसरा है गंगा के विपरीत दिशा में बहना, ये भी गलत है। विपरीत काम करना, अनुकूल काम करना, तो इसका सही आंसर होगा विपरीत काम करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भविष्य काल में बदलिए। बच्ची रो रही थी, तो इसका जो होगा बच्ची रोती थी नहीं होगा, ये पास्ट टेंस है, भूतकाल। बच्ची रोती है ये वर्तमान काल है, बच्ची रो रही है ये भी नहीं होगा, वर्तमान है। बच्ची रो रही होगी ये होगा इसका भविष्य काल। संधि विच्छेद कीजिए। पुष्पांजलि का पुष्पधन अंजलि होता है, पुष्पांजलि। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सोलह, विलोम शब्द लिखिए। धनी का विलोम होगा ऋण होगा नहीं, दरिद्र होगा। धनी का विलोम दरिद्र। अगला सवाल देखते हैं, वाक्य को शुद्ध कीजिए। मेले में बच्चा खो गया, तो आप चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए। बच्चा मेले में खो गया, बच्चा खो गया मेले, बच्चा गया खो मेले में, बच्चा पर मेले खो गया। तो इसका दोस्तों सही आंसर होगा बच्चा मेले में खो गया।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए वाक्य में कुछ त्रुटि या त्रुटि के बिना है, उसे आ, बा, सा, दा के द्वारा सूचित कीजिए। तो इस सेंटेंस में, इस वाक्य में किस जगह गलती है हमें वो पकड़ना है। तो पहला जो है हिस्सा वाक्य का, आ, जिसमें लिखा है रोज़ सुबह, कोई दिक्कत नहीं। बा में व्यायाम करने पर कोई दिक्कत नहीं। सा में स्वास्थ्य बिगड़ता है, रोज़ सुबह व्यायाम करने पर स्वास्थ्य बिगड़ता नहीं है, बनता है या अच्छा होता है। तो यहाँ पर सा में गलती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वचन बदलिए। आत्मा एक वचन है तो आत्म नहीं होगा, आत्मन नहीं होगा, आत्मीयता नहीं होगा, आत्माएँ होगा इसका सही आंसर। अगला सवाल है, भूतकाल में बदलिए। माँ सोती है, ये वर्तमान काल है, माँ सोएगी भविष्य काल है, माँ सोती थी भूतकाल, माँ सोती थी तो माँ सोती थी भूतकाल है। अगला सवाल देखते हैं, अवतरण को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर विकल्पों से चुनकर दीजिए। तो ये एक पैराग्राफ दिया गया है, इसे पढ़ करके आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। मैं पढ़ता हूँ इसे। आज समाज में अपराध और बुराइयाँ दिखाई देती हैं, नैतिक मूल्यों का पतन हो रहा है, हर व्यक्ति स्वार्थ से घिरा है, उसका मूल कारण प्रेम का ना होना है। किस चीज़ का ना होना है? प्रेम का ना होना है। हिंसा, द्वेष, वैमनस्य, शत्रुता आदि विकारों का उद्भव भी प्रेम के अभाव में होता है। किस चीज़ के अभाव में? प्रेम के अभाव में। प्रेम सुखी जीवन का आधार है। प्रेम के अनेक रूप होते हैं, मातृ प्रेम, पारिवारिक प्रेम, ईश्वर प्रेम, देश प्रेम आदि। प्रेम का रूप चाहे कोई भी हो, वह प्रगाढ़ और मधुर संबंधों को बनाने वाला है। प्रेम के कारण ही समाज या राष्ट्र प्रगति करते हैं और अनेक समस्याएँ स्वतः सुलभ हो जाती हैं। अनेक समस्याएँ स्वतः सुल-, सुलझ जाती हैं। सॉरी। दो समुदाय, समाज या राष्ट्र प्रेम के कारण ही एक दूसरे से जुड़ते हैं। किसकी वजह से? प्रेम के कारण ही एक दूसरे से जुड़ते हैं। आगे देखते हैं, किसी समस्या का हल भी प्रेम से ही निकल सकता है, क्रोध या झगड़े से नहीं। समाज में फैली सांप्रदायिकता, भेदभाव, द्वेष, शत्रुता, आतंकवाद आदि को यदि मिटाना है तो पहले लोगों में एक दूसरे के प्रति प्रेम का भाव उत्पन्न करना होगा। किस चीज़ का भाव? प्रेम का भाव उत्पन्न करना होगा। समाज और राष्ट्र भी तभी प्रगति कर सकता है, सकते हैं और अपना अस्तित्व बनाए रख सकते हैं जब आपसी संबंध सुदृढ़ हों और एक दूसरे के प्रति त्याग की भावना हो, और यह सब एक चीज़ से संभव है, वह है प्रेम। तो आइए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। प्रेम के कितने रूप होते हैं? मातृ प्रेम यहाँ दिया है, पारिवारिक प्रेम अगला दिया है, और ईश्वर प्रेम, यानी ए बी सी, ये सारे आंसर होंगे हमारे। अगला देखते हैं क्वेश्चन, आतंकवाद को मिटाने के लिए क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे आपको दिखेगा आतंकवाद को मिटाना है तो एक दूसरे के प्रति प्रेम का भाव उत्पन्न करना होगा। तो मित्रता की भावना नहीं, व्यापारिक संबंध नहीं, लोगों को शिक्षित करना नहीं, एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना जगाना। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस अवतरण का एक उचित शीर्षक दीजिए। तो ये प्रेम की इम्पोर्टेंस बता रहा है या उसका महत्व बता रहा है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो है प्रेम का महत्व। दो समुदाय और दो राष्ट्र को कौन सी भावना जोड़ सकती है? व्यापार को बढ़ाने की भावना नहीं, कला के विनिमय की भावना नहीं, बंधुत्व की भावना नहीं, प्रेम की भावना जोड़ सकती है। आप ऊपर जाके पैराग्राफ को फिर से देखेंगे तो वहाँ आपको चीज़ मिलेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समाज में होने वाले अपराध और नैतिक मूल्यों के पतन का मूल कारण है क्या है? आपसी शत्रुता नहीं, प्रेम का अभाव, आपसी द्वेष, घृणा की भावना। इसका क्या है होगा? प्रेम का अभाव। प्रेम का अभाव होगा तो हमारा आ, समाज में होने वाले अपराध और नैतिक मूल्यों के पतन का मूल कारण बनेगा। तो दोस्तों आ, इसके बाद मैं आगे का जो वीडियो बनाऊंगा वो English का है, आप इसे ज़रूर देखें और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में, English की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। That's all, thank you.